बोडी आप विश्वास नहीं कर सकते कि बोणी को आज कौन घर लाया है ये कौन है बस मैं अभी थोड़ा व्यस्त हूँ इस स्ट्रिंग को रिमोट कंट्रोल कार के मुठ्टे से बाहर निकालने की कोशिश कर रहा हूँ ऐसा लगता है कि बोणी उसे अपनी मा के शिल्प कक्ष के माध्यम से एक छोटे से अभिहान के लिए रहे गया और अब वो उसे ट्रांसफर करने में असमर्थ है सक्षम नहीं है स्टार कमांड किसी तरह से बोनी के कमरे से एक बेस थापित करने में खाम्याब रहा है मैं देख रहा हूँ कि मेरा एक शीर्ष कमांडर अभी उतरा है और वो शेटल से बाहर निकलने वाला है आप किस बारे में बात कर रहे हैं? बस यहां आओ और उससे मिलो वो तुमारे जैसे बहुत है उन्हें कई साथी खानून प्रवर्टन अधिकारियों द्वारा सम्मानित किया गया है आपका शीर्ष कमांडर कौन है? उसका नाम कमांडर मिलकीवे है केंडी बार की तरह? नहीं, निकटम आकाश कंगा की तरह हमारे सौर मंडल के लिए खर ओ, वास्तविक दिल्चस बादमी की तरह लगता है व्यास थोने पर एक घंटे से मुझसे बात कर रहा है बेटा वो एक बहुती सम्मानित कमांडर है उनका साहस ना तो किसी से मेल खाता है और उनका अनुभव किसी से पीछे नहीं है मैंने अपना सारा मुकाबला अनुभव उन चीजों पर आदारित किया है जो मैंने उनसे सीखी है ठीक है, रिमोट कंड्रोल कार मैं स्ट्रिंग के बाद इसे वापस प्राप्त करूँगा चलो, कमांडर मिल की वेज़े मिलते है बुदी, मैं चाहूंगा आप शीर्ष कमांडर से मिले कमांडर, क्या वो तुम हो? तुम इतने अलग क्यों दिखाई दे रहे हूँ? नमस्कार, कॉमरेड लाइटियर प्रकाश वर्ष हो गया है जब मैंने आपको आखरी बार देखा था आपने तो बहुत कुछ बदल दिया है आपका स्टार सूट बदला बदला से लग रहा है और ये किस तरह का सूट है? अब मैं रिटायर हो गया हूँ बस मैंने थोड़ा धीला होने का फेसला कर लिया है कोई और अधिक कठोर प्लास्टिक सूट ये एक तरह से ज़्यादा आरम दायक है तुम क्या सुछते हो? क्या मेरा रंग फीला है? कमांडर, क्या आपने लेंडिंग पर अपना सिर मारा? आपकी किस बारे में बोलने की इच्छा थी? लगता है आपके पुराने दोस्त ने आपकी सेवा निब्रती में एक नया शौक लिया है अरे दोस्तों, ये कौन है? ये कमांडर चिकन लेक्स है मेरा मतलब है कमांडर मिलकी वे जो स्टार कमांड के सबसे महान नेताओ में से एक है हाई कमांडर मिलकी वे आपसे मिलके अच्छा लगा क्या पता सकते हैं कि कच्रा का है? बस उसकी उपेक्षा करो वो भी सीख रहा है कि चीजें यहां कैसे काम करती हैं जाओ रेक्स को ढूणो और देखो कि क्या उसे कुछ मदद चाहिए ठीक है किसकी मदद करूँ? बस पूछो, जाओ वो जानता है कि उसे क्या करना है कमांडर, स्टार कमांड जानता है कि आप यहां हैं, वास्तम में तो नहीं मैंने खुद से एक छोटी सी राइड लेने का फैसला किया है ताकि मैं तुनिया देख सकू तुम जानते हो दूसरे ग्रह, गैलेक्जीज, आकाश गंगाए ट्राइ करूँगा हो सकता ब्लैग होल भी देखकर आजाओ ऐसा लगता है तुम थोड़े आप चमकीले हो गए हो आप कुछ सुनते है ये कॉक्पिट द्वार खुलने की आवाज है लेकिन अगर कमांडर मिलकी वे यहां है तो कौन दर्वाजा खोल रहा है तो पॉर्की पॉर्की नया है और उसने खिलोना होने की सभी जिम्मेदारियों को नहीं सीखा है वो ठीक है छोटे आदमी को वहाँ बैटने दो मज़ा आता है हो सकता है कि वो उसकी तस्वीर ले ले किसी के पास कैमरा है क्या नई मेरे पास कैमरा नहीं है और नई ये मज़ेदार नहीं होगा आपको समझबे आता है न वो काम के बारे में भोले की तरह है चलो दोस्तों हमें उसे वहाँ से निकालने की जरूरत है ये ठीक है हो सकता है हम इसे एक विदूशक कार का दिखावा कर सकते हैं और हम देख सकते हैं कि हम कितने खिलोने वहाँ फिट कर सकते हैं मुझे सामने की सीट कहते हैं। कमांडर सुनिए, वो बोनी का पसंदीदा खिलोना है। इसलिए ये हसी का विशे नहीं है। क्या आप एक बैटरी या कुछ और याद कर रहे हैं। फोरकी, इदर आओ, बहुत नीचे उदरो। फोरकी, बस नीचे आजाओ, एक दिन के लिए तुमने काफी देख लिया है। अब तुम अभी नीचे उठते हो या नहीं, नीचे आजाओ, अगिर तुम नीचे आओगे ना, तो मैं तुम्हें पहली बार बो पीप को देखने की एक काहनी सुनाओंगा। मुझे लगता है बहुत देर हो चुकी है, फीचा टो, वो दूर ले जा रहे है। आप कोमरेट फूर्की को दूसरी तरफ से देखें, तुरक पर आसानी से जाओ, और बक्सुआ करने के लिए मत बुलना, अनंत की ओर और उससे परे। अरे, ये मेरी लाइन है, वो ठा रहा है, क्या वो खिड़की की दिशा में बताया गया है? चिंता मत करो, हम आपको इस जंजट से बाहर निकाल लेंगे। ठीक है, ऐसा लगता है कि मैं थोड़ी दर के लिए रह रहा हूँ, किसी को पता भी है मैं कहां तेर सकता हूँ, आली में कोई अच्छी किताब है पड़ो बाज बाज, याओ, हम उसे कैसे वापस लाने जा रहे हैं? जहां तक मुझे याद है, उसमें एक इंटरकॉम सिस्टम है, क्या आपकी बास रेडियो है कमांडर? हाँ, लेकिन क्या तुम एक मिनिट का इंतजार कर सकते हो, मैं आराम करना चाहता हूँ, पाटी पशू यहाँ के आसपास कौन है, कोई भी चेकर्स खिलना चाहते हैं क्या? मुझे वो रेडियो दे दो, क्या तुमारी पत्दी को पता है कि तुम यहाँ हो? वो इसके साथ ठीक ठाग है, अब वो वाटर कलोर पेंटिंग में है, बस क्या मुझे वो रेडियो मिल सकता है? क्या आप मुझे सुन सकते हैं? कुछ मत करो, किसी भी बटन को जाधा बार मत दबाओ, हम तुमे वहाँ से ले जाएंगे, बुरी, क्या यह तुम हो? हाँ फोर मुझे कुछ याद आया, बुरी, रेडियो थमाना मुझे, फोरकी, यहाँ एक एमर्जेंसी बटन है, जिससे हम अपने लेंडिंग स्टेशन वापस जा सकते हैं, यह हरा है और पीला है, इसको दबाओ, और तुम वापस अपने बेडरूम में पहुँच जाओगे, ऐसा मत किसी दुविदा में नहीं हूँ, हूँ क्या? नहीं फोरकी, बस तुम वापस आ जाओ, पीछे अटो, वो वापस आ रहा है, खिड़की के सरीए, वाह, क्या कातिल उडान है, मुझे लगता है मैं कचरे में थोड़ा आराम फर्माना चाहूँगा, बहुत अच्छे सोल्जर आपने इसे लगबा का वायू मंडल से बाहर कर दिया है, कमांडर, अगर आप पर रहने जा रहे हैं, तो आपको कुछ बुनियादी नियमों का पालन करने की ज़रूरत है, जैसे हमारे कमरे को आराम के लिए छोड़ने के लिए साथ ही खेलोनों को प्रोचाहित ना करना, आ तुमारे पास पकड़ने के लिए बहुत कुछ है,